प्रदेश से हाली मैं निर्वाचित लोगसभा सांसद कंगना रनोत को जब आज वो डेली जा रही थी तो चंडिगर्ड का जो एरपोर्ट है जब यहां से उसने फ्लाइट लेनी थी तो जो CISF की कॉंस्टेवल थी कुलविंदर कोर उन्होंने उन्हें तमाचा रख दिया है और उसके बाद जो है अंदर बावाल हुआ है सबसे बड़ी बात यह है कि जो कुलविंदर कोर थी वो CISF में बतोर कॉंस्टेवल यहां पर काम कर रही थी और जब कोई पैसेंजर जाता है तो उसकी चेकिंग करती थी यह वही रास्ता है जहां से करीब ढ़ाई बजे आज कंगना रनोत जो है वो दिल्ली की फ्लाइट पकड़ने के लिए यहां से अंदर जाती है और जब चेकिंग की जाती है तो उसी दोरान जो है वो कलविंदर कोर उन्हें थपड रख देती है कहा जा रहा है कि जिस तरह से किसानी आंदोलन के दोरान जब कंगना रनोत ने टि अंदर जाती है साड़े तीन बजी की फ्लाइट थी उनकी डेली के लिए लेकिन यहां पर जो है वो कहीं न कहीं उनके साथ जो है एक हास्ता हो जाता है और जो CISF की कॉंस्टेबल है उन्हें यहां पर धपड रख देती है हलांकि उसके बाद जो है कंप्लेंट की गई है और उन्हें अब जांच किया जा रहा है क्योंकि जिस तरह से जो वीडियो निकल कर आ रहा है तो इसे लगता है कि क्या यह स्योजित यानि कि पहले से ही सोची समझी कोई इस तरह से की वीडियो भी बनाया गया और उसके बाद जो है क्या यह पहले से सोचा गया था कि इस तरह क की हरकत जो है वो constable करेगी तो अब पूरा जांच जो है वो चल रहा है और CISF के अधिकारी जो है इसकी जांच कर रहे हैं साथ ही ये भी का जा रहा है कि करना रुनोत ने जो है वो शिकायद दर्ज की है तो अब कही न कहीं जांच इसकी होगी और क्या कुछ इस जांच में निकल कर आता है क्या ये पहले से ही जो सोची समझी रनीती के तहट जो है उसे थपड मारा गया है या फिर जो है वो एका एक इस तरह की हरकत जो है उस constable ने की है और ये सब को जांच का विशे है तो अब जब जांच होगी तब निकल कर आएगा लेकिन जिस तरह से अभी हाली मैं निर्वाचित जो सांसद है कंगना रनोत और आज पहली बार वो जीतने के बाद जो है वो डहली जा रही थी लेकिन चंडिगर्ड एरपोर्ट पर जो है उनके साथ इस तरह का जो है कही न कहीं उन्हें थपड रखा जाता है तो अब ये जान चल रही है चल परदेश से हाली मैं निर्वाचित लोगसभा सांसद कंगना रनोत को जब आज वो डहली जा रही थी तो चंडिगर्ड का जो एरपोर्ट है जब यहां से उसने फ्लाइट लेनी थी तो जो CISF की कॉंस्टेवल थी कुलविंदर कोर उन्होंने उन्हें और उसके बाद जो है अंदर बावाल हुआ है सबसे बड़ी बात यह है कि जो कुलविंदर कोर थी वो CISF में बतोर कॉंस्टेवल यहां पर काम कर रही थी और जब कोई पैसेंजर जाता है तो उसकी चेकिंग करती थी यह वही रास्ता है जहां से करीब ढ़ाई बजे आज कंगना रौनोत जो है वो दिली की फ्लाइट पकड़ने के लिए यहां से अंदर जाती है और जब चेकिंग की जाती है तो उसी दौरान जो है वो कर लूदिंदर कोर उन्हें ठफपड रख दीती है कहा जा रहा है कि जिस तरह से किसानी आंदोलन के दोरान जब कंगना रोंत ने टिपनी की थी उससे नराज थी तो उसको लेकर जो है उन्होंने थपड रख दिया साथ में जो उनके पॉलिटिकल मीडिया एडवाइजर थे उन्होंने भी बदले में एक कॉंस्टेबल को धपड रखा है तो अंदर काफी महाल गर्म है तस्वीरें आप यहां पर देख सकते हैं कि यहीं से करीब धाई बजे कंगना रोंत अंदर जाती है साथे तीन बजे की फ्लाइट थी उनकी डेली के लिए लेकिन यहां पर जो है वो कहीं न कहीं उनके साथ जो है एक हास्ता हो जाता है और जो CISF की कॉंस्टेबल है उन्हें यहां पर धपड रख देती है हलांकि उसके बाद जो है कंप्लेंट की गई है और उन्हें अब जांच किया जा रहा है क्योंकि जिस तरह से जो वीडियो निकल कर आ रहा है तो इससे लगता है कि क्या यह स्योजित यानि कि पहले से ही सोची समझी कोई इस तरह से की वीडियो भी बनाया गया और उसके बा चयो, कहीं न कहीं जाँच इसकी होगी और क्या कुछ इस जाँच में निकल कर आता है, क्या ये पहले से ही जो सोची समझी रंदिती के तहच जो है उसे थ थपड़ मारा गया है या फिर जो है वो एकाएक इस तरह की हर्कत जो है उस कॉंस्टेबलने की है और ये सब को तब निकल कर आएगा लेकिन जिस तरह से अभी हाली में निर्वाचित जो सांसद है कंगना रनोत और आज पहली बार वो जीतने के बाद जो है वो डहली जा रही थी लेकिन चंडिगड एरपोर्ट पर जो है उनके साथ इस तरह का जो है कहीं न कहीं उन्हें थपड रखा जा